हम लोग भगवद गीता से दूसरे अध्याय के, भगवद गीता यथारूप से दूसरे अध्याय के थर्टी नाइन्थ श्लोक को सुनेंगे। कल का हम छोटा सा रिवीजन करेंगे। देखिए, एक पॉइंट कल मैंने आपको बताया था कि श्रील प्रभुपाद जी ने ही पहली बार भगवद गीता यथारूप नहीं लिखी है। यथारूप का अर्थ समझना चाहिए, जिस आशय से भगवान ने बोली थी उसी आशय से तात्पर्य दिया जाना चाहिए। पहली बात क्लियर हो रही है। श्रीधर स्वामी पाद भी भगवद गीता को यथारूप ही लिखे हैं। श्रील बलदेव विद्याभूषण पाद भगवद गीता यथारूप लिखे हैं। श्रीपाद रामानुजाचार्य जी भगवद गीता यथारूप लिखे हैं और उन्हीं के अनुगत में प्रभुपाद जी भी भगवद गीता यथारूप लिखे हैं। और यही आप प्रैक्टिकल देख भी रहे हैं। और यही तरीका होता है कि पूर्ववर्ती आचार्यों की बात को परिवर्तित नहीं किया जा, जाता है। जो शास्त्र वो भगवान की बात को समझ रहे हैं, कहीं काट नहीं रहे होते हैं, और उसको सामने वाला इस समय समझ पाए इस तरह से आचार्यगण बोलते हैं। आचार्य आकर के पुराने आचार्यों के खंडन नहीं करते हैं। हाँ, वो उसके अलावा वो एक अलग डायमेंशन जरूर बता सकते हैं, लेकिन ये नहीं कि उसको खंडन कर दें। इज इट ओके? समझ पा रहे? तो प्रभुपाद जी आप बोलते हैं कि विदेश में कोई भी अनुवाद इन पूर्ववर्ती आचार्यों के अनुसार नहीं मिला। आप इंट्रोडक्शन में पढ़े थे, बहुत सारे संस्करण हैं, लेकिन पूर्ववर्ती आचार्य जो मुक्त पुरुष हैं उनने उन्होंने जो समझा है भगवद गीता को उस तरह से वह नहीं, उनके अनुगत में एक भी नहीं थी। समझ पाते हैं? श्रीपाद रामानुजाचार्य की टीका जब प्रभुपाद जी अनुवाद किए थे तो कहीं अवेलेबल नहीं थी। तो जो बात भगवान बोलना चाहते हैं वही बात आचार्यगण समझते हैं, वही समझ पाते हैं, क्योंकि वे भक्ति से युक्त हैं। समझ पाते हैं इस बात को? भक्त्या माम अभिजानाति, भक्त के भक्ति के द्वारा ही मुझको ठीक से जाना जा, जा, जा सकता है। ये भगवद गीता में लिखा हुआ है, भगवान स्वयं बोल रहे हैं। ये समझ पा रहे हैं? देखिए, आप ये अनुभव कीजिए कि आप किसी को कुछ बोल रहे हो तो शब्दों का भी महत्व तो है, लेकिन उसके पीछे जो आशय है बोलने का वह अधिक महत्वपूर्ण होता है कि नहीं? आप कई बार बोलते हो कि देखो मैं बोल रहा हूं, उसका आशय समझ रहे हो, उसका मैं किस उद्देश्य से बोल रहा हूं समझ रहे हो, वो महत्वपूर्ण है कि नहीं? उसी उद्देश्य से आप कुछ बोल रहे हैं। मैं अभी कुछ बोल रहा हूं तो कुछ उद्देश्य लेके बोल रहा हूं ना, आप भी ऐसे करते हो कि नहीं? तो जब व्यक्ति समझता है तो आपसे कनेक्ट किया कि नहीं? Are you follow are you following this? तो भगवान कहना चाहते हैं कि तुम मेरी भक्ति करके मुझको समझ सको। वो कंक्लूजन मायावादी नहीं समझ सकता, चाहे कितना भी संस्कृत का ज्ञाता हो, उसको भगवान के भक्त ही समझते हैं। Make sense? तो भगवान के भक्त इस प्रकार की व्याख्या करेंगे कि भगवान की शरण में जाना ही भगवद गीता का उपदेश है। ये भगवद गीता का यथारूप उपदेश है। कृष्ण भगवान है, तुम जीव हो और तुम्हें अभिधेय है भगवान की भक्ति, जिसके द्वारा तुम भगवान की प्राप्ति कर सकते हो। ये सार होना चाहिए किसी भी श्लोक का। ये बात समझ पा रहे हैं? तब तो वह भगवद गीता का यथारूप प्रवचन है, और नहीं तो वह भगवद गीता का विरूप प्रवचन है। विरूप समझते हैं, जो रूप में होना चाहिए बिल्कुल उससे बिल्कुल विपरीत बात।
क्यों? हम लोगों का प्रवचन तभी प्रभाव हुई होगा जब वो यथारूप होगा। ये बात समझ लीजिए। दूसरा बात आपको मैंने समझाया था कि देखिए, वेद में केवल तीन विषय हैं। क्या विषय हैं? संबंध, अभिधेय और प्रयोजन। ये बताया था आपको। संबंध का मतलब है कि मैं कौन हूं, ये बात बताई जाती है। भगवान कौन है, भगवान से मेरा क्या संबंध है, मेरा प्रकृति से क्या संबंध है। थोड़ा समझने का प्रयास कीजिए, अभी मैं नहीं दिखा पा रहा हूं, कल दिखाऊंगा इसको। एक ट्रायंगल मानिए, त्रिपुटी समझते हैं ट्रायंगल, उसके ऊपर है भगवान और साइड में जीव और एक तरफ माया या भौतिक प्रकृति। तो अगर मैं पूछूं कि भगवान कौन है, तो भगवान क्या उत्तर होगा? भगवान श्री कृष्ण है। जीव क्या भगवान है? नहीं है। जीव क्या भगवान बन सकता है? नहीं। ये दोनों बात समझ में आ रही? अच्छा, जीव क्या प्रकृति है, भौतिक पदार्थ है? नहीं, नहीं, नहीं। तो क्या वो हो सकता है? नहीं। भौतिक पदार्थ क्या जीव हो सकती है? हो सकता है? नहीं हो सकता। भौतिक पदार्थ भगवान हो सकता है? नहीं। तो इस प्रकार से, और क्या भगवान भौतिक पदार्थ हो सकते हैं? नहीं। वह उनकी नित्य रूप से, शाश्वत रूप से पृथक एनर्जी है, पृथक शक्ति है जो कि जड़ है। भौतिक प्रकृति भगवान पे ही आश्रित है, लेकिन शाश्वत रूप से जड़ है। तो भगवान कभी उस दृष्टि से तो ठीक है कि भाई भगवान की शक्ति है, उस दृष्टि से अभेद है, लेकिन भगवान में और भौतिक प्रकृति में बहुत भेद है। जैसे गाय और गोबर, तो गोबर गाय से ही आया है, लेकिन गाय और गोबर में बहुत भेद है। तो ये संबंध ज्ञान हुआ। और अब आप ये समझ पा रहे हो कि अभी जो हमने गीता के श्लोक सुने उसमें भगवान ने ज्ञान दिया था, न त्वेवाहं जातु नासम न त्वं नेमे जनाधिपा न चैव न भविष्यामः सर्वे वयमतः परम। तो भगवान ने अपनी सत्ता को अलग दिखाया जीवों से, और जीवों की सत्ता को भी बताया कि अनश्वर हैं, और यह भी बताया कि भौतिक प्रकृति न क्या है वो, न सते विद्यते भावो न भावो विद्यते सतः उभयोरपि दृष्टोस्तन यो तन्योस्तत्वदर्शिभिः। जो असत है उसका उसका निरंतर परिवर्तनशील स्वभाव है, और जो जो सद वस्तु है, आत्मा है, उसका कभी भी परिवर्तनशील स्वभाव नहीं। तो आप देख पा रहे हैं इस प्रकार से अलग अलग संबंध संबंध समझा रहे हैं कि नहीं। लेकिन भगवान ने इस श्लोक में यह नहीं बताया कि इसका अनुभव कैसे होगा, संबंध बता रहे हैं।
कुछ समझ पा रहे हैं हर श्लोक को इस दृष्टि से? इस श्लोक में अब मान लो किसी ने सुन लिया, हमने सुना ही कि हम आत्मा हैं, तो आत्मा है तो आत्मा का अनुभव कैसे होगा? अब अनुभव तो दूर है ना हमारे लिए। तो जो वस्तु आपसे दूर है वह आपके पास लाने के साधन को उपाय कहते हैं। आय का अर्थ समझते हैं, आय मतलब इनकम। तो कोई वस्तु उप मतलब पास, जो वही वस्तु बहुत दूर से आपके पास आए जिस साधन से, उसको उपाय कहते हैं, उसी को अभिधेय कहते हैं। तो इस श्लोक में हम देख रहे हैं कि भगवान ने कहा कि एषा ते अभिहिता सांख्ये बुद्धि, सांख्य के संबंध में एषा बुद्धि ते अभिहिता, मैंने तुमको सांख्य अर्थात आत्म तत्व के विषय में ये बुद्धि दी, किस प्रकार से तुम आत्मा को शरीर से अलग देख सकते हो। योगे त्विमाम शृणु, लेकिन तुम अब हृदय के दूषण के कारण आत्मा का अनुभव नहीं कर पा रहे हो, तो तुम योग अर्थात निष्काम योग के विषय में सुनो, उसके संपादन के द्वारा तुम आत्मा का अनुभव प्राप्त कर सकोगे। ठीक, और उसका, उसके बाद उसकी महिमा बता रहे हैं। वो मान लो पूछें ऐसे कैसे, तो कह रहे हैं बुद्धिया युक्तो यया पार्था, इस बुद्धि से युक्त होकर, किस बुद्धि से युक्त होकर? एक कि भाई देखो मैं आत्मा हूं लेकिन आत्मा का अनुभव नहीं कर रहा हूं, ये बुद्धि है कि भाई हमारा गोल दूर है, पहले तो ये पता होना चाहिए, और गोल दूर है तब तो आप साधन करेंगे, गोल जेब में रखा है तो नहीं करेंगे। तो गोल दूर है, हमारा साथ, हमारा जो साध्य है वह दूर है, है ना, तब तो साधन करते हैं ना। एक कि मुझे आत्म तत्व का अनुभव नहीं हो रहा है, हम सब लोग समझते हैं इस बात को कि हम लोग आत्मा है लेकिन हमको आत्मा का अनुभव नहीं हो रहा है। तो वो अन, एक, एक बात। दूसरा बात कि मैं अपने स्वभाव के अनुसार कर्म करने के लिए बाध्य हूं, मैं सीधे अब ज्ञान योग का अभ्यास नहीं कर सकता हूं, तो अब मैं क्या करूं? तो कह रहे हैं जो कार्य मैं आसानी से कर ले, कर लेता हूं उसको निष्काम भावना से करूंगा तो मैं आत्मा का अनुभव कर पाऊंगा और कर्म बंधन से भी मुक्त हो जाऊंगा। कर्म बंधन मतलब वासना के बंधन से मुक्त। तो ये बहुत सुंदर बात है कि नहीं? कर्म करना नहीं छोड़े लेकिन कर्म कर रहा है निष्काम भावना से करे तो उसका हृदय शुद्ध होता जाएगा, और हृदय शुद्ध होगा तो वो आत्मा का अनुभव करेगा। और हृदय शुद्ध किससे होगा? अविद्या से। अविद्या के कारण ही जीव समझ नहीं पा रहा है कि वह आत्मा है, बल्कि यही मानता रहता है कि वह देह है। इज इट ओके? क्या ये आप, आप समझ पा रहे हैं? ठीक है। एक मैं आप लोग को और टिप दूंगा, जब आप क्लास में बैठे हो हाथों को सामने मत लाना। शिवम प्रभु, आपको मालूम भी नहीं चलेगा कि आप सो, अभी आप सोए नहीं, अभी नहीं सोए, मैं पहले बता दे रहा हूं कि आपको मालूम भी नहीं चलेगा कि आप सो कब गए। ये मेरे संग भी क्लास में होता है, जब हम चुपचाप बैठे रहते हैं, हाथ सामने आए और आप कब सो जाएंगे आपको पता भी नहीं चलेगा। प्रभु जी इतना पनिशमेंट देने के लिए बुलाएंगे, आप देख लेना कभी, अभी आप करके देख लेना, ऐसे लाए और सर सो जाएंगे। और जैसे सो गए तो फिर उसके बाद भी आप गीता सुनते रहेंगे, हम जानते हैं, लेकिन ये हो सकता है, ट्राई कर लेना कभी। चलिए, बुद्धिया युक्तो यया पार्थ कर्म बंधम प्रहाससी। यया शब्द का अर्थ ही होता है जिसके द्वारा, और जैसे ही शब्द आए तृतीय विभक्ति का, कौन सा शब्द, कौन सा विभक्ति होती है वो? तृतीय विभक्ति, करण कारक, कारक सुना है, करण कारक। तो जैसे ही करण कारक का उपयोग हुआ तो तुरंत समझ लीजिए कि अभिधेय। हर श्लोक को अगर मैं भी भूल जाऊं तो भी आप बताना, हर श्लोक को हम इसी दृष्टि से देखेंगे कि भगवान संबंध की बात कर रहे हैं, अभिधेय की बात कर रहे हैं कि प्रयोजन की बात कर रहे हैं। तो अब आप यहां देख रहे हैं कि प्रयोजन की बात है कि नहीं, क्या प्रयोजन है? कर्म बंधन प्रहास, तुम कर्म बंधन को नाश कर दोगे और आत्म तत्व का अनुभव कर पाओगे। बिना प्रयोजन के अभिधेय की बात ही नहीं होगी। क्या आप लोग देख पा रहे हैं? यया शब्द का अर्थ है, यया मतलब जिस बुद्धि के द्वारा, जिस बुद्धि से युक्त होकर के। हाँ तो वही तो बोल रहा हूं, बिना प्रयोजन के अभिधेय की बात ही नहीं होगी। तो अभिधेय है यहां पे निष्काम कर्मयोग। इस श्लोक में निष्काम कर्मयोग अभिधेय है, ज्ञान योग अभिधेय नहीं बता रहे हैं। समझ पा रहे हैं? सुनाई पड़ रहा है? ज्ञान योग को साधन के रूप में नहीं बता रहे हैं, साधन है लेकिन अर्जुन के लिए इस समय साधन नहीं है। उनका अधिकार, यहां की बात कर रहा हूं, इनका अधिकार ज्ञान योग पे नहीं है, उनका अधिकार हाँ निष्काम कर्म योग पे है। शिवा प्रभु समझ में आया आपको? ठीक है। वैसे देखिए यहाँ जो सामने आए हैं उनके लिए अच्छा होगा कि वो कॉपी लेकर के लिखें। फोन पे लिखेंगे तो उसके बाद फिर कोई मैसेज आ जाएगा और एक, एक क्षण के लिए छोड़ देंगे तो सब डिस्टर्ब हो जाएगा। मैं बार बार बोलना नहीं चाहता हूँ इस बातें, ये नियम पान के चलिए चलिए दिखा तो श्लोक तो दिखा ही रहे हैं यहाँ पे, है ना? ठीक है। अभिधेय क्या बताया जा रहा है श्लोक में? निष्काम कर्म योग। ज्ञान योग को भगवान समझ गए कि ना ये नहीं हो रहा है। और बहुत सुंदर बात है, अर्जुन बोले हैं कि नहीं हो रहा है, अर्जुन बोले हैं कि नहीं हो रहा है। कितना इंटरेस्टिंग बात है। अर्जुन नहीं बोल रहे हैं कि हमको आत्म तत्व समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन भगवान तो हृदय में समझ रहे हैं ना कि नहीं समझ में आ रहा है इनको, इसलिए कह रहे हैं आप तुम नहीं समझ पा रहे हो तो हम तुमको निष्काम कर्मयोग के बारे में बताएंगे। कितने सुंदर टीचर हैं श्री कृष्ण भगवान की जय। सच अ वंडरफुल टीचर। सबसे बड़ी सेवा तो भगवान ने स्वयं ही कर दी। जो व्यक्ति इस ज्ञान को भक्तों को देता है वो मुझको सबसे अधिक प्रिय है, इसलिए खुद ही सेवा कर दी है। इतनी अच्छी सेवा है कि गीता के ज्ञान को खुद ही देने में लगे पड़े हुए हैं।
और एक बहुत सुंदर बात, होल्ड ऑन, आप लोगों को लग रहा होगा कि भगवत गीता को पढ़ाने में बड़ी मेहनत लगती है, जरा सुनिए। सारथ्यम अर्जुनस्यादौ कुर्वन् गीतामृतम ददौ लोकस्य उपकाराय तस्मै कृष्णात्मने नमः। मैं सर्वप्रथम भगवान श्री कृष्ण को प्रणाम करता हूँ। सबसे पहले तो भाई हम भगवान श्री कृष्ण को प्रणाम करते हैं, ऐसे सुनिए, समझ पा रहे हैं। अब हम सबसे पहले तो हम भगवान को प्रणाम करते हैं, ठीक है। क्यों करते हैं? जिन्होंने मात्र तीनों लोकों के लाभ हेतु, वो खुद तीनों लोकों के स्वामी हैं, लेकिन तीनों लोकों के लाभ हेतु गीता के इस अमृत को वितरित करने के लिए, गीता का डिस्ट्रीब्यूशन करने के लिए अर्जुन के सारथी का पद स्वीकार किया है। ड्राइवर तक बनने के लिए तैयार हैं। बस पार्टी के ड्राइवर <laughs> ड्राइवर को बड़ी महत्व नहीं देते, लेकिन भगवान कह रहे हैं ड्राइवर बनूंगा मैं, ड्राइवर भी बनने को तैयार हूं, गीता किसी तरह पहुंच जाए जीवों के पास। Now this is very nice, is it not? Hold for more shlokas soon to come. ये तो एक ट्रेलर है। भगवान जो रा-, श्रीमती राधा रानी के प्रिय हैं, प्रियतम हैं, गोलोक विहारी हैं, वो भगवान श्री कृष्ण ड्राइवर बनने के लिए तैयार हैं और पूरा विश्व जानेगा कि ये ड्राइवर बन गए और बन गए, घोड़ों को मसाज कर रहे हैं, सारी सेवा कर रहे हैं ताकि भगवत गीता बोल सकें। काट सकते हैं बात को, कैसे काटेंगे? शास्त्र में है। तो आप समझ लीजिए कि कितना महत्वपूर्ण है भगवत गीता को दूसरों को बोलना। हमको तो गुरु बोलने के लिए बोल रहे हैं, हम लोग को तो क्या कहते हैं, जारे देखो तारे कहो कृष्ण उपदेश, अमार आगे ड्राइवर होइया तारे ए देश, नहीं बोल रहे हैं। जारे देखो तारे कहो कृष्ण उपदेश, अमार आज्ञा गुरु होइया, ऊपर से बोलो। यहाँ तो भगवान नीचे से बोल रहे हैं। सारथी का पद नीचे से होता है और बहुत नीचे होता है। सारथी मतलब शूद्र, शूद्र का पोजीशन है ना। तो भगवान इतने आग्रही हैं कि सारथी का पोजीशन लेकर के गीता का ज्ञान देना चाहते हैं। ठीक है, तो आप हम लोग आगे पढ़ते हैं इसको। श्लोक आप समझ ही रहे हो, तीसरा दिन है, तीसरे दिन तक तो समझ में आ ही गया होगा। यहाँ मैंने वैश्लेषिक अध्ययन यानी सांख्य द्वारा इस ज्ञान का वर्णन किया है। अब निष्काम भाव से कर्म करना बता रहा हूँ, उसे सुनो। हे प्रतापुत्र, तुम यदि ऐसे ज्ञान से कर्म करोगे तो तुम कर्मों के बंधन से अपने को मुक्त कर सकते हो। ओके, फिर से मैं सांख्य की आपको व्याख्या बता दे रहा हूँ, श्रीधरी को दिखाइएगा। जिसके द्वारा वस्तु तत्व सम्यक रूप से ख्यापित अर्थात प्रकाशित हो, उसको संख्या अर्थात सम्यक ज्ञान कहते हैं। उसके द्वारा प्रकाशमान आत्म तत्व को सांख्य कहते हैं।
ठीक है, ठीक है। सांख्य, सांख्य, सांख्यम, सांख्यम, सांख्य एक ही बात। ओके। गीता भूषण टीका। ज्ञान योग पर अपने निर्देशों का उपसंहार करने के बाद भगवान अब निष्काम कर्म योग के बारे में बोलना शुरू करते हैं, जो ज्ञान योग की प्राप्ति की प्रक्रिया है। स्पष्ट समझ में आ रहा है, आत्म तत्व को जो अनुभव नहीं कर पा रहा है, आत्म तत्व का अनुभव ज्ञान योग के द्वारा होता है, तो उस आत्म तत्व का अनुभव कराने के लिए निष्काम कर्म योग। दो इसमें मत हैं। एक लोग कहते हैं कि निष्काम ज्ञान योग करने के लिए शुद्धिकरण की आवश्यकता है हृदय की, क्योंकि वो बैठा ध्यान करने और मन भोग में जा रहा है तो ज्ञान योग के व्यक्ति का तुरंत पतन माना जाएगा। लेकिन निष्काम कर्म में उसको कोई दिक्कत नहीं है, हृदय अशुद्ध भी क्यों ना हो वह निष्काम कर्म कर सकता है। तो निष्काम कर्म करने के द्वारा हृदय शुद्ध होता है, कुछ लोगों का ऐसा मत है, और उसके बाद व्यक्ति ज्ञान योग करके आत्मा का अनुभव प्राप्त करता है। और दूसरी जगह बोला गया कि ना, निष्काम कर्म योग करते करते ही आत्मा का अनुभव प्राप्त हो गया। तो हम दोनों ही बातों को स्वीकार कर लेंगे, जो भी अंडरस्टैंडिंग हो। एक व्यक्ति होगा कि निष्काम योग कर्म योग करता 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 आत्मा का अनुभव हो गया, और दूसरा है कि निष्काम कर्म योग किया, फिर ज्ञान योग पाया, फिर आत्मा का अनुभव हुआ। देखिए, एक स्वाभाविक सी बात है कि निष्काम कर्म करते हुए जब आत्मा का आनंद होने लग गया तो वो निष्काम कर्म क्यों करेगा? हाँ, लेकिन कर सकता है केवल आदर्श प्रस्तुत करने के लिए। तो बहुत कॉम्प्लिकेट नहीं करेंगे, दोनों ही बात है। निष्काम कर्म योग करके सीधे आत्मा का आनंद की अनुभूति होती है, और निष्काम कर्म योग करके व्यक्ति ज्ञान योग का अधिकारी बनता है, ज्ञान योग करके आत्मा की अनुभूति होती है। वो अल्टीमेटली दोनों बात अलग नहीं है। ठीक है, ओके। ज़्यादा मैं आपको कंफ्यूज नहीं करना चाहता हूँ। वैसे भी दोनों में से कोई योग नहीं करना है, लेकिन हाँ एक बात जरूर ध्यान देना है, कर्तापन की भावना को त्यागना कि मैं करने वाला हूँ, मैं स्वतंत्र करता हूँ, इसलिए इस कर्म के फल को भोगूंगा, ये भावना त्यागना है। और दूसरा फलों और इस कारण से फलों को भगवान को समर्पित करते हुए चलना है। मेक सेंस टू यू? ठीक है, ये मैं कई बार रिपीट करूंगा, पर धीरे धीरे बात आपको समझ में आएगी। सांख्य का अर्थ है सम्यक ख्यायते, अर्थात जिसके द्वारा सत्य को पूरी तरह से समझा समझाया गया है, जिसके द्वारा आत्मा का वास्तविक स्वरूप प्रस्तुत किया जाता है। ये समझ में आ गया सांख्य का अर्थ? ठीक है। इस तरह यह उपनिषद के समतुल्य है। अब प्रश्न बनेगा कि यह उपनिषद के समतुल्य क्यों है? देखिए, जो कर्मकांड के शास्त्र हैं वह कभी नहीं बताते कि तुम आत्मा हो। वो बताएंगे तुम स्त्री हो, तुम्हारा यह धर्म है, तुम ब्राह्मण हो, तुम्हारा यह कार्य है, तुम क्षत्रिय हो, तुम्हारा यह कार्य है। इस तरह से जीव को उपाधियों से आ, क्या कहते हैं, नहीं नहीं उपाधियों से मतलब इंगित करते हैं, बुलाते हैं। वो ये नहीं बताएंगे तुम आत्मा हो। तो इस प्रकार से वो झूठ बोल रहे हैं, लेकिन अब क्योंकि जीव इतनी निम्न चेतना में है कि वो ये नहीं समझ पाएगा कि वो आत्मा है, इसलिए उसको ऊपर उठाने के लिए यही बात बोली जाती है कि तुम स्त्री हो, तुम स्त्री की तरह कार्य करो। ये मैं बहुत थोड़ा अब मैं फिर और स्लो जा रहा हूँ। ये बात आप समझ पा रहे हो कर्मकांड का? हाँ, बात। आप लोगों के घर में जब शादी होती है बच्चों की, लड़कियों की, लादनी माता जी आपकी माँ बताई थी ना पति की ऐसी सेवा करना चाहिए, ध्यान रखना चाहिए, तो आपको कुछ धर्म बता रही थी ना माँ, तो ये तो नहीं बताएं कि अब तुम आत्मा हो। तो इसी प्रकार से अच्छा, यहाँ की माँ को तो पता नहीं है, लेकिन शास्त्र भी नहीं बता रहा है कि तुम आत्मा हो। वो क्योंकि जानता है, बताने के बाद भी समझ में उसको नहीं आएगा, तो उसे वो तो अभी भोग की वासना से बहुत वासित है, वासित मतलब सुगंधित है, भर, भरी हुई है, वो क्या सुनने वाला है आत्मा के बारे में, नहीं सुनेगा वो। तो कम से कम कुछ तो वह नियम पालन करने का अभ्यास करे, आगे जाकर उसको निष्काम भावना से नियम पालन करने हैं, तो अभी कम से कम नियम पालन करने का अभ्यास हो जाए। सब लोग समझ पा रहे हैं इस बात को? किस लिए नियम पालन करेगा? कि उसको आगे कुछ भोग प्राप्त हो। कर्मकांड उन लोगों के लिए, स्वर्ग जाओगे, ये करोगे, वो करोगे। क्या आपने यहां पे लोगों को ये कावड़ उठाते हुए नहीं देखा है? आप लोग कभी कल्पना कर सकते हो वो तपस्या करने की? वो कावड़ उठाए उठाए यहां से कई कई किलोमीटर दूर चले जाते हैं शिव जी की पूजा करने के लिए। तो मन्नत यही रहती है कि हमारे बेटा हो जाए या कुछ हो जाए। समझ पा रहे हैं इस बात को? तो इस तो वहां ये नहीं बता रहा तुम आत्मा हो, तुम ये कावड़ उठा करके वहां तक जाओगे तो तुम्हें आत्मा का अनुभव प्राप्त होगा। एक आदमी जो कावड़ उठा के जा रहा होगा वो एक आदमी नहीं बोलेगा कि वो आत्मा है, लेकिन उसको नियम पालन करने का अभ्यास हुआ कि नहीं कुछ समय के लिए? अभी नवरात्रि चल रहे हैं, नवरात्रि में सब लोग आत्मा का अनुभव प्राप्त करने के लिए नवरात्रि करते हैं ना? आप लोगों ने किया कभी नवरात्रि? हाँ, तो ये तो समझ गए होंगे कि आत्मा का अनुभव प्राप्त करने के लिए नवरात्रि किए होंगे। और शायद मैं समझता हूँ बहुत से लोग नौ नौ दिन केवल फल पे रहते हैं। हाँ हाँ, तो ये सत्वगुण में आने के लिए, ताकि आत्मा की अनुभूति हो। सत्वा संजायते ज्ञान, ऐसा ही होता है ना। किसी के मन में ये इच्छा नहीं आती है कि नवरात्रि करके हम आत्मा का अनुभव करें, लेकिन नियम पालन करना सीख जाते हैं कि नहीं? और जो भौतिक लाभ होता है वो सब होता है, और कुछ शुद्धिकरण होता है। ये बात समझ में आ रही है। लेकिन उपनिषद उपनिषद बताता है कि ये पुत्र प्राप्ति करने से क्या तुम मुक्त हो जाओगे? तो क्या उत्तर है? नहीं। शैली बड़ी सुंदर है, समझ पा रहे हैं? कर्म कांड में बोल रहे हैं तुमको पुत्र चाहिए ना, हाँ ये ये ये, ये पूजा करो, ये यज्ञ करो। लेकिन यहां अब वो ज्ञान दे रहे हैं, ये पुत्र प्राप्त करके यज्ञ किए, अच्छा ये पुत्र प्राप्त करके तुम मुक्त हो जाओगे?
और समझिए वो बार बार जो व्यक्ति कर्मकांड कर रहा है, सुख तो मिलेगा नहीं उसको, तो कुछ सोचना शुरू करेगा ऐसे कि भाई इसके परे भी कुछ है क्या। ये बहुत गुह्य तरीका है समझने का, बहुत गुह्य बातें हैं। कर्मकांड करते करते कई कई जन्मों तक उसको लगे क्या इससे परे भी कुछ है, क्योंकि आत्मा तो न विन्दति अर्थान, कहीं भी जाएगा सुख नहीं मिलेगा। ऐसे व्यक्ति को उपनिषद का ज्ञान का अधिकार है जो इस शरीर के स्तर के सुखों से ऊपर कुछ प्रगति करना चाहता है। अब आप अर्जुन को जरा देखिए। अर्जुन ने भगवत गीता में बोला ना कि अपि त्रैलोक्य राजस्य हेतु किम न मही कृते, तीनों लोकों के राज्य के लिए भी मैं इस युद्ध को नहीं करूंगा। तो आप समझ रहे हैं कि वो कर्मकांडीय नहीं है, वो भोगों में रुचि नहीं रख रहे हैं। आपको याद है ना अर्जुन के पांच गुण थे, तितिक्षा, गुरु में श्रद्धा, इंद्रिय संयम इत्यादि इत्यादि। तो यह सब आत्म तत्व को जानने वाले की योग्यता है। तो भगवान भगवत गीता में उपनिषद का ज्ञान दे रहे हैं, आत्म तत्व का ज्ञान दे रहे हैं। समझ में आया? तो इसलिए ये इस प्रकार से है उपनिषद के समतुल्य है। सांख्य का जो ज्ञान भगवान ने यहाँ पे दिया ये अपने आप में एक उपनिषद है और सार रूप में सर्व उपनिषदो गावो दोग्धा गोपाल नंदा, सार वस्तु दे रहे हैं। मैं भी आपको बता रहा हूं सार का अर्थ क्या है। बुखार के लिए एक गिलोय समाती है, तो गिलोय का हम जूस पी रहे थे, तो आज कुछ हम्म, तानिश प्रभु आए, उसमें से कुछ घोंट करके कुछ दे रहे थे और कुछ पदार्थ दिए थे और वो उसको क्या कहते हैं शहद में मिला के दे रहे थे। तो ना ये क्या कहते हैं, वो जो आप पी रहे हैं वो तो ठीक है, लेकिन उसका भी ये सार का सार है। घनवटी, घनवटी नहीं कुछ और था, वो कुछ मिला कर दे रहे थे, मतलब वो और तीव्रता से कार्य करेगा। तो भगवान भगवद गीता का ज्ञान दे रहे हैं जो सारे उपनिषदों का भी सार है। अर्थात सार ले रहे हो तो अब उस उधर और अन्य अन्य उपनिषद छानने की जरूरत नहीं है। तो ये भगवान के जो वचन है वो स्वयं अपने आप में एक उपनिषद है। Is it okay? ठीक है। ऐसा बुद्धि सांख्य, अर्थात सांख्य का अनुशीलन कर, अर्थात सांख्य का अनुशीलन करने के लिए इस ज्ञान को ही श्लोक क्रमांक 12 से 30 में, अर्थात न त्वेवाहम से लेकर तस्मात् सर्वाणि भूतानि तक आपको दिया गया। इसकी व्याख्या हम पहले कर चुके हैं और उस दिन जब पारायण करा रहा तो मैंने आपको बताया था, दिखाया था किस प्रकार से आत्म तत्व को भगवान न त्वेवाहम जातु नासम न त्वं नेमे जनाधिपा न चैव न भविष्यामः सर्वे वयमतः परम, वहां से शुरू करके श्लोक क्रमांक तीस, तीस तक बताया गया था। Is it okay? ठीक है।
तस्मात् सर्वाणि भूतानि न त्वं शोचितुम अर्हसि, इसलिए किसी भी जीव के लिए तुम्हें शोक नहीं करना चाहिए, वो नष्ट नहीं होता है। तो यहां तक उन्हें आत्म तत्व के बारे में बताया। तो ये है सांख्य योग। यदि आपके हृदय में अशुद्धियों के कारण यह ज्ञान उत्पन्न नहीं होता है तो कर्म योग, योग का अर्थ हुआ कर्म योग, निष्काम कर्म योग को निष्पादित करने के लिए, प्रस्तुत करने के लिए, समझाने के लिए आवश्यक ज्ञान के बारे में सुनिए, जो अब कहा जाएगा और जिसमें आत्मज्ञान शामिल है। मतलब निष्काम कर्म योग व्यक्ति करेगा, उसके द्वारा उसको आत्म तत्व की अनुभूति होने लग जाएगी। कैसी अनुभूति? अपरोक्ष अनुभव। वहां भी मैं हाँ बताना भूल गया था कि अपर और अक्ष को मतलब क्या होगा। अपर के कई अर्थ होते हैं। अपर मतलब अलग, अपर का मतलब परे नहीं, अपर का मतलब अलग। वैसे तो ऊपर नीचे भी अलग कर सकते हैं, तो अल, अलग। और अक्ष मतलब आंख, तो अक्ष का मतलब उपलक्षण से सभी इंद्रियां। तो जो अभी आपको इंद्रियों का अनुभव हो रहा है उससे अलग अनुभव आत्मा का है, तो इसे कहते हैं अपरोक्ष अनुभव। अभी आपको अनुभव नहीं हो रहा है तो अपरोक्ष आत्मा के अपरोक्ष अनुभव के लिए आप निष्काम कर्मयोग कीजिए। वो कैसे होगा? ऐसा करोगे भगवान प्रसन्न होंगे, अविद्या की निवृत्ति करेंगे, भगवान हृदय में ही है, और अविद्या निवृत्त हो जाएगी तो तुम्हें अनुभव होने लग जाएगा। जैसे व्यक्ति को बुखार होता है तो खाने का टेस्ट अनुभव नहीं होता है ना, खाने में टेस्ट है कि नहीं? और हमारी इंद्रियों में सहज शक्ति है ना खाने के स्वाद को अनुभव करने के लिए। भाई देखो, सहज का मतलब समझ लीजिए। अब आपको दाल चावल का अनुभव क्या, रस क्या, स्वाद क्या है, उसके लिए समझाने के लिए कोई सेमिनार की जरूरत नहीं पड़ेगी। यूट्यूब पे सर्च कीजिएगा, अरहर की दाल और चावल का आस्वादन कैसे करें। पूरे वर्ल्ड में कोई आस्था का सेमिनार नहीं बनाया होगा, क्योंकि जब सबको अनुभव हो ही रहा है तो क्या जरूरत है। सहज समझते हैं। लेकिन आप जान रहे हो कि जब बुखार हो जाता है तो एकदम खाने का मन नहीं करता, खाने का तरफ देखने का भी मन नहीं करता है। मानते हैं इस बात को? तब आप जानते हो कि केवल सोचने से काम नहीं बनेगा, कुछ दवा खाऊंगा तो उससे ये बुखार समाप्त हो जाएगा। तो अविद्या कैसी है? बुखार जैसी। और भगवान की कृपा से जो ये कृपायुक्त वचन है, निष्काम कर्म योग जो भी है, वह एक दवा की तरह है जो उस अविद्या की निवृत्ति कर देगा। तो सहज रूप से आत्मा का आनंद की अनुभूति होने लग जाएगी। साध्य हमेशा वो साध्य होता है जो, हाँ, साध्य हमेशा संभव साध्य होता है। असंभव साध्य को साध्य नहीं कहा जाता। जो चीज हो ही नहीं सके उसको, उसको उसके लिए कोई साधन नहीं होता है। तो आत्मा का अनुभव संभव है जो हम सोच रहे हैं कि नहीं है। है ना, मन में डाउट रहता है ना, हमको असीमित सुख मिलेगा क्या? कितने लोगों को विश्वास है कि मिल जाएगा?
Time will tell, time will tell. This is a question obviously not for raising hands. लेकिन ध्यान दीजिएगा कि है असीमित सुख है, केवल एक अविद्या की बीमारी के कारण हम उसको नहीं अनुभव कर पा रहे हैं। ठीक है, ये बहुत बचकाना प्रश्न हो कि मैं हाथ खड़ा करवा रहा हूँ। ये प्रश्न आपको स्वयं ही पूछना होगा कि क्या विश्वास है असीमित सुख है? और वो है, लेकिन बार बार शास्त्र श्रवण करना है, क्योंकि अभी तो बहुत दूर दिख रहा है ना असीमित सुख, तो उसके बारे में सुन करके समझ में आएगा। बिना सुने हमारा कन्विक्शन टिक नहीं सकता इसमें। तो खैर, हम बात कर रहे थे कि उस अपरोक्ष अनुभव की, आत्मा के उस अपरोक्ष अनुभव के लिए निष्काम कर्म योग करे जिसमें आत्मज्ञान शामिल है, मतलब आत्मज्ञान आपको अपने आप प्राप्त होता चला जाएगा। ऐसा श्रुति के द्वारा पुष्ट होता है। अब बड़ा इंटरेस्टिंग है, कह रहे हैं कि ऐसा नहीं है कि जो भगवान बोल रहे हैं वो शास्त्र के अनुसार नहीं है। देखिए, भगवान गुरु हैं और गुरु को साधु और शास्त्र के अनुसार बोलना चाहिए। यद्यपि भगवान से के मुख से स्वयं शास्त्र प्रकट हुआ है, लेकिन जब भगवान बोल रहे हैं, आगे बोलेंगे तस्मात् शास्त्र प्रमाणम ते, तो शास्त्र का प्रमाण लेकर ही भगवान बोल रहे हैं। काफी इंटरेस्टिंग है। और हम लोग I think सोचेंगे, आपकी वैल्यू का क्या मतलब है? आपके, हम आपकी और मेरी किसी की भी थिंकिंग का क्या वैल्यू है? कुछ नहीं है। ऐसा श्रुति के द्वारा पुष्ट होता है। तम एतम वेदानुवचनेन ब्राह्मणा विविदिशन्ति यज्ञेन दानेन तपसा नाशकेन। ब्राह्मण वेदों के अध्ययन से, क्या वेद, वेदों के अध्ययन से, यज्ञ से, दान से, तपस्या से और व्रत से भगवान को जानना चाहते हैं। बृहद, बृहद अरण्यक उपनिषद 4.4.22। अब ये बड़ा रोचक है कि यह श्लोक उपनिषद का यहाँ पे श्रील बलदेव विद्याभूषण पाद ने क्यों कोट किया। शास्त्र को हमेशा ऐसे समझिएगा, टीकाओं को, कि ये क्यों लिखा, ये बताइए। पहले तो समझ लीजिए कि तम का मतलब हुआ भगवान को, तो भगवान को अनुभव करने के लिए वह अपने ब्राह्मणोचित कार्यों को करते हुए दिख रहे हैं कि नहीं। वेद अध्ययन ब्राह्मणों का कार्य है, यज्ञ करना, दान करना, तपस्या करना, न न अशक अशक, न नाशकेनम, अश मतलब खाना, नाशकेनम मतलब नहीं खाना। ब्राह्मण वस्तुतः कभी फूले बड़े बड़े पेट वाले नहीं होते हैं। ब्राह्मण लोग तप करते रहते हैं, इंद्रिय संयम करना होता है। अगर खूब पनीर पटोरा खा रहे हैं तो कैसे इंद्रिय संयम करेंगे? पनीर पकौड़ा, सॉरी पटोरा नहीं, sorry sorry for the spelling mistake. वास्तविक ब्राह्मण तप करते हुए दिखेंगे। ये खाली मजाक में बोल देते हैं कि साधु का पेट और भारत का गेट बड़ा होना चाहिए ना। वैसे एक तो कॉम्प्लीमेंट है ना मेरे लिए, मैं मान रहा हूँ ये बात। लोग कह रहे हैं कि आपका वजन छटा, तो मैं सोच रहा हूँ कि ये बुरी बात बोले, लेकिन अच्छी बात है, और छट जाना चाहिए। मोटा होना ये साधु के लिए सम्यक नहीं है। मोटा होना, बुद्धि भी तेज होनी चाहिए और शरीर सूक्ष्म होना चाहिए। तो अब आपने क्या सुना, ब्राह्मण के कर्तव्य हैं, ये सबको दिख रहे हैं। My dear Zoom devotees, are you able to follow this also? लेकिन आप ये समझते हो कि इन सारी क्रियाओं से वह स्वर्ग की प्राप्ति कर सकता है? ये, ये दिख रहा है आपको एकदम स्पष्ट। और ये श्लोक कहाँ से है? उपनिषद से, बृहद अरण्यक उपनिषद। उपनिषद स्वर्ग की प्राप्ति की ओर जीवों को नहीं लेके जाता, क्योंकि स्वर्ग क्षण भंगुर है, वह आत्मा के अनुभव की ओर लेके जाता है। Okay, before we go forward, who would like to explain what I just told, कि ये श्लोक क्यों बोला गया है? हाँ, now Zoom devotees, don't think that I can't catch you. Revati Mataji, you speak now. We can, we can hear you and also get record what you speak. Yes, please. अरे आप नहीं बोल रहे कुछ? फ्रीज हो गया? मैं फ्रीज हो गया कि माता जी फ्रीज होंगे? ओके, राधा शर्मा माता जी, यू स्पीक। नहीं बोलिए, एक मिनट एक मिनट, इसके पूरा चार्जर लगा दीजिए। हाँ यस बोलिए।
हरे कृष्णा प्रभु जी। प्रभु जी बैकग्राउंड वॉइस बहुत आ रही है।
बैकग्राउंड वॉइस बहुत आ रही है, किसकी? रेवती माता जी की तरफ से?
नहीं नहीं।
ओके, ठीक है। अब बताइए।
प्रभु जी जैसे जो अ, यहाँ पे भगवान गुरु की तर- गुरु की तरह काम कर रहे हैं, तो वो जो गुरु है वो साधु शास्त्र सबके तरफ से बोलते हैं, तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो ब्राह्मण है उसको कैसे जाना जाता है।
हाँ, ब्राह्मण को कैसे जाना जाता है ये बोल रहे हैं। हम्म, अब मैं फिर से बोल रहा हूं, अब आप लोग मेरी रेंज में हैं। अभी तक आप जूम वाले चुप रहते थे, अब आप मेरे से केवल तीन फीट की दूरी पे हैं, जिन लोगों का वीडियो ऑन है, तो आप लोग वीडियो जल्दी से ऑफ कर लीजिए अगर आप हमारे से बचना चाहते हैं तो। यह श्लोक इसलिए बोला जा रहा है कि स्वधर्म को निष्काम भावना से करने के द्वारा आत्मज्ञान प्रकट होता है। वह स्वधर्म का पालन कर रहे हैं ब्राह्मण लोग। क्या स्वधर्म है? वेद का पठन पाठन, यज्ञ करना, यजन याजन पठन पाठन दान प्रतिग्रह। समझ में आया? यजन यज्ञ करना और यजन यज्ञ कराना, ठीक। पठना पठन पाठन, पढ़ना और पढ़ाना, और दान प्रतिग्रह, दान लेना और पी जाना, नहीं दान लेना और दान देना। ये नहीं है कि अब एक लाख रुपया धर लिया अपने पास और भगवान की सेवा में लगा ही नहीं रहा है। याद हुआ? यजन याजन पठन पाठन दान प्रतिग्रह, ये है ये है ब्राह्मण के कार्य, इसके द्वारा वह आसानी से करते हैं इस कार्य को। तो ये इसको किस लिए कर रहे हैं? ताकि हमको आत्मा की अनुभूति हो, भगवान की तरफ हम आगे बढ़ें। कर्म कांड की तरह, कर्म कांड के तरीके से भी किया जा सकता है, स्वर्ग आदि की प्राप्ति के लिए ब्राह्मण भी कर सकता है। लेकिन जो उपनिषद का श्लोक आ रहा है वो कह रहा है कि उन उस आत्म तत्व को जानने के लिए वह इन सारे कार्यों को करेगा। तो ये निष्काम कर्म योग हुआ कि नहीं हुआ? मैं आगे नहीं जा रहा हूं और न मैं घड़ी देख रहा हूं, निष्काम भावना से पढ़ा रहा हूं आप लोगों को। इस संबंध में अब पता नहीं प्रद्युम्न प्रभु का माइक कैसा है। अच्छा होगा कि थोड़ा पैसा खर्च करके अच्छे माइक ले लें, हम आपको सीधे यहीं से पकड़ेंगे। बिल्कुल आवाज़ बिल्कुल स्पष्ट आई कि नहीं? ठीक है कि नहीं? रेवती माता जी का तो okay, will give you chance again Revati Mata ji, yes please. क्यों ये श्लोक बोल रहे हैं?
हरे कृष्णा
हाँ बोलिए।
प्रभु जी, ये श्लोक इसलिए बोल रहे हैं कि आ, कर्मों को निष्काम भाव से करने से आत्मज्ञान की प्राप्ति होगी। तो ये जो साधु यजन याजन पठन पाठन दान प्रतिदान कर रहे हैं, ये आत्म तत्व की प्राप्ति के लिए कर रहे हैं, आत्मज्ञान की प्राप्ति के लिए कर रहे हैं।
हम्म
वैसे तो वो कर्म
परफेक्ट। हम्म
कर्म कांड कर सकते हैं, परंतु वो कर्मकांड भी कर सकते हैं लाभ प्राप्ति के लिए, पर वे उनको नहीं चाहिए।
हम्म बोलिए। हम्म
वे ये आत्म आत्मज्ञान की प्राप्ति के लिए कर रहे हैं, निष्काम भाव से कर रहे हैं।
समझ में आ गया? ठीक है, म्यूट कर लीजिए।
सो अब आप समझ रहे हैं कि ये क्या बोला जा रहा है। आत्मज्ञान की प्राप्ति के लिए एक ब्राह्मण इस प्रकार से करेगा जैसे यहाँ पे बताया है, वैसे ही तुम क्षत्रिय के धर्म इस स्वधर्म, क्षत्रिय के स्वधर्म इस धर्म युद्ध को करो, लेकिन राज्य प्राप्ति के लिए नहीं, स्वर्ग प्राप्ति के लिए नहीं, अपितु आत्मा के आनंद की प्राप्ति के लिए। और यही बात वैश्य और शूद्र के ऊपर भी निर्भर करेगी, लागू होगी। वैश्य भी आप कहेंगे वैश्य कैसे होता है, वैश्य भी निष्काम कर्म योग कर सकता है, निष्काम कर्म करेगा, ठीक है मैं बिजनेस कर रहा हूँ, जो कुछ कर रहा हूँ, और भी जो उसके सारे कर्म हैं, कृषि, गोरक्ष, वाणिज्यम इत्यादि, वह अब गाय, गायों का पालन भी व्यक्ति स्वर्ग प्राप्ति के लिए कर सकता है, लेकिन नहीं, जो कोई भी पुण्य उससे प्राप्त होगा, ये स्पेशली जो वैश्य समाज है वो दान करता है, बहुत दान करता है, तो उसको पेट बोला गया है। तो दान करने, दान किस लिए करेगा बताइए? मोस्टली लोगों का इच्छा होती है कि हम दान करेंगे तो बहुत दान आएगा हमारे, हमारे पास बहुत पैसा आएगा और हम समृद्ध होंगे। कुछ क्लियर हुआ आपको? और शूद्र का कर्तव्य है कि वह सेवा करता है, तो सेवा इसलिए करे कि हम, हमको आत्मज्ञान की प्राप्ति हो। Every one is included in that. Is it okay? निरुत्साह नहीं है, जैसे वह स्वर्ग प्राप्त करने के लिए बड़े उत्साह से अपने कर्तव्यों को करता, उसी प्रकार आत्मा के अनुभव करने के लिए अपने कर्तव्यों को बड़े उत्साह से करेगा। निष्काम भावना का मतलब ये नहीं निरुत्साह। क्या आप लोग एकदम अनुत्साह से भगवद गीता सुनने आए हैं? तो भगवद गीता किस लिए सुनना है? स्वर्ग बनना है, स्वर्ग में जाना है आपको? भगवान की भक्ति में आगे बढ़ने के लिए कर रहे हैं कि नहीं? और दुनिया में अन्य लोग भी पढ़ाई करते हैं उत्साह से, तो कुछ भौतिक लाभ प्राप्त करने के लिए करते हैं कि नहीं? एक ही काम होगा कि नहीं? बिल्कुल, लेकिन उद्देश्य बिल्कुल अलग अलग होगा। ठीक है। So all us, all of you are on the same page, सबको समझ में आ रहा है? तो ये श्लोक एक सैंपल दिया गया है कि जैसे ब्राह्मण लोग निष्काम भाव से कार्य करते हैं, निष्काम मतलब निषेध काम रहित, ठीक है, और आत्मा का अनुभव करने के लिए उसी प्रकार से तुम भी इस धर्म युद्ध को करो निष्काम भाव से, ताकि तुमको आत्मा का अनुभव प्राप्त हो। कोई किसी को कुछ पूछना हो इस श्लोक के संबंध में तो आप जूम पे भी पूछ सकते हो। अब बहुत अच्छी टेक्निक हो गई है, क्योंकि आप लोगों की आवाज़ अब मैं ओबीएस में डायरेक्ट रिकॉर्ड कर सकता हूँ। अब आप ये भी नहीं कह सकते कि प्रभु जी हम दूर हैं और इंटरेक्ट नहीं कर सकते। किसी को इस संबंध में कुछ पूछना हो तो आप बोल के पूछ सकते हैं, बट बस एक कंडीशन है कि आपका नेट और माइक ठीक रखिएगा, बस बीच में किणमिंग किणमिंग की आवाज़ नहीं आनी चाहिए या कुछ। Everyone is on the same. आगे बढ़ें, ठीक।
भगवान कौन सी इच्छा पूर्ण नहीं करते? आज सुबह ये टेक्निक समझ में आ गई। कौन सी इच्छा भगवान पूर्ण नहीं करते बता दो। अब तो जूम डिवोटीज खुश है ना, ये लोग यस भी नहीं बोल रहे हैं, ठीक मत बोलो यस, ठीक है। यस बोले, ये बोले कि फंस गए। पहले तो चुप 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 हम रह जाते थे तो सब लगता था कि अब वो सबको समझ में आ गया, अब तो आप पूछवा रहे हो, ठीक है। इसके अभ्यास के परिणामों को बताते हुए श्लोक के अंतिम में निष्काम कर्मियों की प्रशंसा की जा रही है। श्लोक दिखाइए, ये जो लिखा है ना, कर्म बंधम प्रहास्यसि, ये इसकी महिमा का वर्णन है। क्यों महिमा का वर्णन है? कर्म बंधम प्रहास, कर्म बंधन को प्रकृष्टेन हास्यसि, एकदम समाप्त कर दोगे, यानी जन्म मृत्यु के चक्र से मुक्त हो जाओगे। तो इसमें कौन सी बड़ी बात है? खैर ये अपने आप बहुत बड़ी बात है, लेकिन एक और अच्छी बात है कि करना बहुत आसान है। देखिए, कोई साधन को तब अच्छा माना जाए कि करने में बहुत आसान हो और बहुत बड़ा लाभ दे दे। मान लो, क्या नाम है, आत्मनिवेदन प्रभु, आपको बुखार है, मैं आपको दवा बताता हूं, सुमेरु पर्वत में जाकर, सुमेरु ज़्यादा ज़्यादा दूर नहीं, सुमेरु पर्वत की चोटी के ऊपर एक संजीवनी बूटी है, बस वहां तक चले जाइए और उसको ला करके घोंस, उसको अच्छे से मिक्सी में पीस कर उसका जूस पी लेंगे, हमेशा कभी बुखार ही नहीं होगा। तो आत्मनिवेदन प्रभु क्या कहेंगे? कहेंगे प्रभु जी जब हम स्वस्थ होंगे तब तो हम चढ़ नहीं सकते, पहली बात तो सुमेरु है कहाँ, और <laughs> तो आपकी ये साधन तो एकदम असाध्य लग रहा है, ये तो हो ही नहीं सकता, छोड़ो हम बुखार सहन कर लेंगे। जैसे अब हमको बताया जा रहा है कि आपका फीवर आप दूर करना चाहते हैं, ठीक है, लेकिन आपको छः सात महीने आठ महीने केवल फल पे रहना होगा। उसको सुन के ही मुझे बुखार चढ़ रहा है। मैंने कहा ये कैसे होगा, ये कैसे होगा हमसे, ये कैसे होगा? हम तो कहेंगे अब तो इसका मतलब ये कह दीजिए कि जीवन भर बुखार ही से पीड़ित रहना पड़ेगा। कुछ ऐसी बात बताइए जो हम कर सकें, समझ पा रहे हैं बात? तो ये बड़े सुंदर बात है कि स्वधर्म का आचरण करना बड़ा आसान है। मैंने पहले भी उदाहरण दिया था कि माता जी लोगों को खाना बनाने में कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं है ना? बोलो नहीं कोई दिक्कत नहीं है, इतना धीरे से बोल रहे हैं, ठीक है। अब खाना आप भगवान को भोग लगा दें और उससे आप मुक्त हो जाएं तो कोई दिक्कत है? ये मेरे शब्द नहीं है, चक्रवर्ती पाद जी नरसिंह पुराण में का कोटेशन देते हुए दिखते हैं, दशम स्कंद के चौदहवें अध्याय में। अरे भाई, जब भगवान पत्र पुष्प और फल से ही सुखी हो जाते हैं जो कि आसानी से उपलब्ध हैं, तो मुक्ति के लिए अलग से प्रयास करने की क्या जरूरत है?
क्या भगवान इस बात को नहीं बोल रहे हैं कि तुम अपने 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 भोजन को मुझे समर्पित करोगे तो तुम मेरे पास आ जाओगे कर्म बंधन से मुक्त होकर के? तो ये आसान बात नहीं लग रही आपको ये? अब कोई अगर इतना भी ना करना चाहे तो फिर उसको क्या कर सकते? तो ये प्रशंसनीय बात हुई कि नहीं? साधन बहुत आसान और लाभ बहुत बड़ा। मैं एग्जाम्पल आपको दूंगा, पहले भी दे चुका हूं कि मेरे बहुत पहले की बात है, मेरे ख्याल से बारह साल पहले की बात होगी, और पहले की बात एक्चुअली दो हज़ार तीन से शुरू हो गया। तो मुझे हाथ में कुछ वार्ड्स थे तो जा ही नहीं रहे थे, एलोपैथी ने तो हाथ ही खड़ा कर दिया कि नहीं हो सकता और इसका ऑपरेशन कराते रहो। और होम्योपैथी की दो सौ रुपये की दवा से ऐसे गायब हुआ कि प्रोहास्यसी, अब वो दोबारा उत्पन्न ही नहीं हुआ। तो अब बताइए कि गुणगान हो रहा है कि नहीं होम्योपैथी का, कि भाई दस बूंद सुबह खाया, दस बूंद शाम को खाया और दवा पूरी खत्म भी नहीं कर पाया, दवा पूरी खत्म भी नहीं कर पाया और उससे बीमारी हमेशा के लिए चल गई। और उसकी जगह दूसरी जगह देखिए, ये काटो वो काटो, मैंने एक बार कटवाया निकलवाया, फिर दूसरा निकल गया उसी जगह, फिर वो कटवाया तो दूसरी जगह निकल गया, हमने कही तो हाथ ही चिरवाते रहेंगे हम ऐसा। तो कुछ प्रशंसा हुई कि नहीं? इतना सरल साधन और एकदम जड़ से बीमारी को समाप्त कर दिया। कभी आप लोगों के ऐसा हुआ नहीं? बहुत सिंपल दवा ले ली जिससे आप बहुत परेशान थे और हमेशा के लिए सॉल्व हो गई। तो उस दवा की महिमा होगी कि नहीं? तो अन्य लोग भी लेने के लिए उत्सुक हो जाएंगे कि नहीं? लेने में आसान और करने में उसका लाभ बहुत अधिक। तो यही बात बता रहे हैं कि तुम कहाँ थे हम लोग? इस अभ्यास के परिणामों को बताते हुए श्लोक के अंत में निष्काम कर्मयोग की प्रशंसा की जा रही है। कर्म बंधम प्रहास्यसि बुद्धिया युक्तो, अर्थात इस बुद्धि से युक्त होकर इन कर्मों को करने से आप कर्म बंधम प्रहास्यसि, कर्म बंधन से मुक्त हो जाएंगे। कैसी बुद्धि से युक्त होकर के? कि ये ये जो कर्म है इसका करने वाला स्वतंत्र कर्ता मैं नहीं हूं। स्वतंत्र कर्ता, स्वतंत्र कर्ता समझ रहे हैं, शेयर्स होते हैं, शेयर होल्डर होता है। तो अब मान लो मेरा दस परसेंट शेयर है तो मुझे दस परसेंट लाभ मिलना चाहिए ना उसमें से। मैंने दस परसेंट इन्वेस्ट किया तो मिलना चाहिए ना। अब अगर मैंने कुछ नहीं किया है और सौ प्रतिशत जिसने इन्वेस्ट किया तो सारा लाभ उसको मिलना चाहिए कि नहीं? सौ रुपये सौ रुपये लगाए गए हैं तो उसमें दस रुपये मैंने लगाए, नब्बे मैं दूसरे व्यक्ति ने लगाए, तो नब्बे वाले को नब्बे का फायदा और दस रुपये वाले को दस रुपये का फायदा। और अब जिसने सौ रुपये लगाए उसमें भी अपना क्लेम करेंगे आप। जिसने उस बिजनेस में सौ रुपये लगाए हैं उसको कितना मिलना चाहिए उसमें से? सुनाई नहीं पड़ रहा है। सौ, सीधी बात है कि नहीं? सौ वाले को सौ मिलना चाहिए।
और अब हम उसमें बताइए क्लेम करें एक परसेंट भी तो गड़बड़ है कि नहीं? डू यू एग्री? समझ में आ गया हम क्या कह रहे हैं? हमारा इस जगत में कोई भी वस्तु हमारी नहीं है, न प्राण, न देह, न इंद्रियां, कुछ भी सब भगवान ने दिया है कि नहीं? तो बताइए जो भी कर्म हम संपादित कर रहे हैं उसका लाभ भगवान को मिलना चाहिए कि नहीं? तो फिर मन में प्रश्न आएगा तो हमें क्या मिलेगा, हम इतनी मेहनत कर रहे हैं, मारे जा रहे हैं, दान कर रहे हैं, हमें क्या मिलेगा? आत्मा का आनंद। और आप विचार कीजिए जो भौतिक वस्तुएं हैं उनसे तो कार्य कर रहे हैं ना, उनकी वो तो वैसे भी हमें कोई सुख नहीं दे रही है। सुना कभी सुन रहे हैं इस प्रकार से, भौतिक वस्तुएं तो हमको वैसे ही सुख नहीं दे रही हैं, और भौतिक वस्तुएं भगवान को अर्पित करके हमको आत्मा का आनंद मिल रहा है, तो ये बुद्धिमानी है कि नहीं? दिस इज वेरी अमेजिंग। तो इसीलिए कह रहे हैं कि ये आ, मतलब ये बहुत बड़ा लाभ है स्वधर्म का, निष्काम कर्मयोग का। करने में बहुत आसान और अत्यधिक आनंद की प्राप्ति कराने वाला है, आत्मा के आनंद की प्राप्ति कराने वाला है। आत्मा के आनंद की इच्छा के साथ और भगवान के आदेश से इन कार्यों को बड़ी ऊर्जा के साथ निष्पादित करते हुए, संपादित करते हुए कि अरे ये भगवान की बात है, एक आनंद की अनुभूति होगी आत्मा की, उत्कृष्ट आनंद की अनुभूति, और दूसरा ये भगवान की बात है, ये भगवान की बात है, भगवान की बात है। इस कारण से इन कार्यों को बड़ी ऊर्जा के साथ निष्पादित करते हुए आप आत्मज्ञान में स्थिर स्थित होकर के संसार को पार करेंगे, जो निष्काम कर्मयोग के परिणाम स्वरूप बाद में आपके भीतर प्रकट होगा। अब थोड़ा समझना चाहिए। देखिए उत्साह क्यों आए, ऊर्जा का मतलब समझ रहे हैं, जो तुम्हारी शक्ति है उसको तुम पूरी लगा दो। ये नहीं है कि अब हमको तो इसमें कुछ मिलना नहीं है, हमें तो राज्य नहीं मिलेगा, स्वर्ग नहीं मिलेगा। राज्य मिलता, स्वर्ग मिलता तब तो उत्साह से लड़ता। कुछ बिना कोई उद्देश्य, कोई फायदा नहीं होगा तो कोई उत्साह होगा किसी में? Is it all sinking in? लेकिन क्या उत्साह का कारण है बताओ? रामकृष्ण प्रभु बताइए। निष्काम कर्म योग, और उसको सुनते रहिए भक्ति योग, हमारे लिए भक्ति योग ही है, लेकिन उसकी पॉइंट्स को पकड़ना है। निष्काम कर्म योग को करने के लिए क्यों उत्साहित होना चाहिए?
क्योंकि उसको आत्मा का आनंद प्राप्त होगा।
आत्मा का आनंद, आत्मा का आनंद वो दिखना चाहिए, आत्मा का आनंद प्राप्त होगा। ये नहीं है कि उसको मरी मरी तरह से किया जाए, युद्ध उसी उसी उत्साह से किया जाएगा, लेकिन आत्मज्ञान प्रकाशित होगा। ध्यान देना चाहिए कि राज्य चला जाएगा, स्वर्ग समाप्त हो जाएगा, लेकिन आत्मज्ञान एक बार प्राप्त हुआ तो कभी नहीं जाएगा, कभी भी नहीं, काल के प्रभाव से भी नष्ट नहीं होगा। ये अगले श्लोक का विषय ही है।
Is it sinking in? Prabhupada ji समझाते हैं कि जिसने एक बार हरे कृष्ण मंत्र के उच्चारण के द्वारा अपने हृदय को शुद्ध कर लिया है, अब वो कहीं भी रह करके बैठ करके अपने हृदय में ही आनंद की अनुभूति कर लेता है, कर सकता है। कुछ समझ पा रहे हैं बात को? जब चाहेंगे, जब भी जप करेंगे आपको सुख मिलेगा। एक बात समझने का प्रयास कीजिए जब भी आप अनुभव कर रहे हो, भगवत गीता सुनना रोज अच्छा लगता है कि नहीं? लगने लग गया है कि नहीं? और उसके लिए कुछ प्रयास करना पड़ता है कि नहीं? नहीं, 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 नहीं। जप में तो प्रयास करना पड़ता है, लेकिन जप का प्रभाव आपको दिख रहा है यहां पे कि कथा में हमको रुचि आने लग गई। क्यों रुचि आ रही है? क्योंकि कथा समझ में आ रही है। नहीं समझ में आएगी तो रुचि नहीं होगी। लाभ तो होगा लेकिन रुचि नहीं होगी, क्या बोल रहे हैं समझ नहीं आ रहा है। Is it different from physics, chemistry, biology? और केवल आप बैठे बैठे सुख ले रहे हैं कि नहीं? मुझे भी शीर्ष आसन लगाना नहीं पड़ रहा है क्लास देने के लिए, कुछ नाक नहीं दबानी पड़ रही। आप अनुभव कर रहे हो कि नहीं? जब आपने भजन करना शुरू किया था तब आप ये सोचे नहीं थे कि भगवत गीता का सुख मिलने लग जाएगा। Is it okay? Wait for more, be enthusiastic. और कुछ भक्त ऐसे भी हैं दुर्भाग्यवश जो अब थोड़े से चेतना दूषित है, उनको समझ ही नहीं आएगा कि क्या बोल रहा है बाबा। हिंदी जैसा लगता है लेकिन एकदम कुछ अलग ही भाषा लगती है, वो बिल्कुल नहीं उठ पाएंगे। देखा था उस दिन मैं बोला था दरवाजा बंद कर रहा हूँ, वो व्यक्ति भागा, इससे पहले दरवाजा बंद हो गैस चैम्बर से निकल जाओ आ रहा है कि नहीं। देखे थे ना अपने सामने, वो बेचारा उत्साह से आया था, नहीं इसको ये नहीं पता था कि इतना बड़ा टॉर्चर हो जाएगा यहाँ पर, कि ये कहा कि डेढ़ घंटे तक क्लास होगी, चलो भागो यहाँ से करके। आगे जाके वो भी सही हो जाएगा, वो भी स्क्रिप्ट, वो हमारी स्क्रिप्ट से बाहर चला गया, भगवान की स्क्रिप्ट में हमने आ पाएगा। This is very interesting, we experience directly. तो कह रहे हैं इस प्रकार से बड़े उत्साह से निष्पादित करोगे, संपादित करो, वहां शिथिलता नहीं होनी चाहिए। तो तुम्हें आत्मज्ञान में स्थित होकर, इसका मतलब क्या है? देखो भाई, आत्मज्ञान हृदय में प्रकाशित हो गया तो अब एक बात बताइए कि क्या कोई भी इंद्रिय तृप्ति करोगे आप? कभी हमने सोचा है कि मोटरसाइकिल में हम तेल भरा रहे हैं तो आह वाह वाह बहुत अच्छा लग रहा है, ऐसा कभी हुआ है क्या?
आप लोगों को नहीं हुआ होगा, जूम वालों का ज्ञान देखता हूं मैं। क्यों भाई, अपनी स्कूटर में कभी आप पेट्रोल भराएं, कहें हम बहुत और लाओ और दो चम्मच और डालो <laughs> कि नहीं? लेकिन अब रामकृष्ण प्रभु जरा माइक दीजिए इनको, हमारे उनसे थोड़ा सा मजाक करना मजा आता है। अब मैं उस दिन आपको रिकमेंड कर रहा था कि सुबह तो फ्रूट्स ले लीजिए, आप क्या बोले?
नहीं।
नहीं नहीं, चलो जैसे बोले थे वैसे बोलो। नहीं नहीं, हमारा पित्त है बड़ा हुआ, आत्मा में पित्त भरा हुआ है। आप समझ रहे हैं बात? मैं भी इसी तरह से बहुत रिवोल्ट कर रहा हूँ, छह महीने कैसे रहूंगा, कैसे रहूंगा चावल के बिना, जिंदगी में कभी इतनी तपस्या नहीं किया, दो दिन रहा था उसमें बहुत डिफिकल्टी। तो देख रहे हैं कि आत्मज्ञान अभी हृदय में प्रकाशित नहीं हुआ कि आत्मा को ना काटा जा सकता है ना छुआ, कुछ भी नहीं है। आत्मा को कोई भौतिक पदार्थ की जरूरत नहीं है। और हम ये नहीं कह सकते कि फल पे हम जी नहीं सकते। हजारों हजारों तो नहीं, लेकिन बहुत से योगी हैं जो जी रहे हैं आराम से जी रहे हैं, मतलब शरीर चल जाता है। तो अभी उस लेवल पे आत्मज्ञान नहीं प्रकट हुआ। Make sense to you? तो ये करते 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 व्यक्ति को आत्मज्ञान प्रकाशित हो जाएगा, वह अपने आत्मा के आनंद को अनुभव करने लग जाएगा, वो बाहर से आनंद नहीं ढूंढेगा। मेरी में एक बात समझ में आई, जब जीव अपनी इंद्रियों को संतुष्ट करना चाहता है, क्यों करना चाहता है? सुख तो चाहिए उसको हर क्षण, तो सुख बाहर से ढूंढेगा, ढूंढेगा तो इंद्रिय तृप्ति करेगा। क्या यही नहीं कर रहे हैं हम लोग? कुछ देखना, कुछ छूना, कुछ इत्यादि, जो इंद्रियों का कोई हम देख रहे हैं, कुछ सुन रहे हैं बाहर की बात, जीभ से कुछ चख रहे हैं, नाक से सूंघ रहे हैं, वो सब बाहर से इनपुट आ रहा है कि नहीं? तो वो हम इनपुट चाह ही क्यों रहे हैं बताइए? क्योंकि सुख चाहिए। अगर आत्मा से सुख मिल रहा है, आत्मा के आनंद की अनुभूति हो रही, तो बाहर की बात नहीं पकड़ेगा ना, पकड़ने की जरूरत ही नहीं होगी। इस समय आप लोग शांति से क्यों बैठे हैं? पेट भरा भर करके आए हैं, प्रसाद पा के आए हैं। प्रसाद नहीं पाए होते तो बहुत तकलीफ होती बैठने में। You are satisfied, ठीक है। तो कह रहे हैं कि ये, ये आत्मा की अनुभूति के द्वारा जो जनित सुख है वह अपने आप आपके हृदय में प्रकाशित होगा, कोई परेशान होने की जरूरत नहीं है। Is it okay? यह वह निष्काम कर्मयोग आत्मा और भगवान की ओर निर्देशित होने से मुक्ति प्रदान करने की शक्ति प्राप्त करता है। ध्यान दीजिएगा, निष्काम कर्मयोग आत्मा का अनुभव प्र, प्र, करता कराता है और भगवान की ओर निर्देशित करता है कि इसका अर्थ समझने का प्रयास कीजिए। एक कि फल जो है भगवान को समर्पित कर दिए जाते हैं, कर्म करने के बाद फल भगवान को समर्पित कर दिए जाते हैं। तो धीरे धीरे क्रमशः वह ज्ञान योग और उसके बाद अष्टांग योग, फिर भक्ति योग करते हुए फिर भक्ति योग में आता है। ये प्योर भक्ति योग नहीं है, तो इसका सामर्थ्य केवल मुक्ति प्रदान करना है। इसीलिए कह रहे हैं मैं कर्म बंधम प्रहास्य से, ये नहीं कह रहे हैं कि तुम्हें भक्ति प्रदान कर देगा, लेकिन हृदय शुद्धिकरण होगा। भक्ति केवल भक्ति करने से आती है, कर्मयोग करने से भक्ति नहीं आ जाती है।
और इसी कारण से भगवान का अनुभव कर्मयोग से नहीं हो सकता है, केवल निष्काम कर्मयोग के द्वारा आत्मा का अनुभव हो सकता है। ये बातें क्लियर हुई? तो आप कहेंगे दोनों में अंतर क्या है? देखिए, आत्मा है क्षुद्र, छोटी, तो उसके अनुभव से सुख भी है, लेकिन उसका अनुभव लिमिटेड है। लेकिन अगर असीमित अनुभव चाहिए, असीमित सुख चाहिए, तो हमको भगवत अनुभव की ओर जाना पड़ेगा। समझ पाते हैं? और वह भगवान का अनुभव केवल भगवान की भक्ति के द्वारा हुआ। तो आप कहेंगे तो फिर वो पहले से भक्ति क्यों नहीं कर रहा है? अब भक्तों का संग नहीं मिल रहा उसको। आप देख रहे हैं कुछ लोग दिन भर बैठ के काम करेंगे, उस फल को भगवान को दे देंगे, वो आसान है, लेकिन गीता क्लास में बैठ सके ये बहुत मुश्किल होता है। वो तो बहुत अधिक कर्मठ लोग जो हैं उनके लिए निष्काम कर्मयोग है। ठीक है, गीता में बताया गया है कि सकाम कर्म जानवरों, पुत्रों या राज्य को प्राप्त कराता है, जबकि निष्काम कर्म ज्ञान की प्राप्त, ज्ञान की प्राप्ति कराता है। ज्ञान अर्थात आत्मज्ञान। स्पष्ट समझ में आ रहा है? ठीक है। तात्पर्य प्रभुपाद जी का पढ़ ले, कल पढ़ेंगे, ये बहुत बड़ा है, उसको हम लोग कल पढ़ेंगे। अभी आप लोगों का कोई भक्तों का प्रश्न है तो आप या कुछ पूछना चाहते हो जो नहीं समझ में आए हो, आप में से किसी को नहीं समझ में आया कुछ, या जूम के डिवोटीज को? Okay, so we'll stop here. Any take away points you want to share, you can raise hands. Okay, ठीक है। श्रीमद् भगवद गीता की जय, श्रील प्रभुपाद की जय, निताई गौर प्रेमानंदे।